नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग नेशनल न्यूज़ को डिस्कशन कर लिए थे, जो कि ये घटनासार वालों ने CURRENT AFFAIRS निकाला है सिक्स मंथ का, जनवरी से लेकर जून तक का। तो उसमें नेशनल डिस्कशन हो चुका है, अब इंटरनेशनल की बातें करेंगे हम लोग, अंतर्राष्ट्रीय। तो पहला पॉइंट है 26 जून 2024 को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल होने वाला सौवां देश जो बन गया है वो है पराग्वे। आपको ये बताना है कि ये अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। आपके इंडिया में ही है, लेकिन इंडिया में कहाँ पर है ये आप बताएंगे। 25 जून 2024 को किस देश का चंद्र मिशन चंद्रमा से रेत और पत्थर के नमूने लेकर सुरक्षित धरती पर वापस लौटा है? तो चीन का है चांग ई सिक्स मिशन। विश्व की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि, आप सबसे पहले तो यही याद रखिए कि विश्व की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि कौन सी है? पैंटानल में भीषण आग लग गई है, जिसके कारण आपातकाल घोषित किया है। कौन सा देश वो है? ब्राजील। पैंटानल जहां पर है आर्द्रभूमि वेटलैंड, ये दक्षिण अमेरिका के तीन देश बोलिविया, ब्राजील और पराग्वे में स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा। जून 2024 में किस मध्य एशियाई देश ने हिजाब और इस्लामी परिधान पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो तजाकिस्तान ने लगाया है। हाल ही में दुनिया की पहली मानव रहित सेना प्रणाली कहाँ प्रारंभ की गई? तो यूक्रेन में। जून 2024 में किस देश ने ईरान के Iran Islamic Revolutionary Guards Corps को जो है आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो कनाडा ने घोषित किया है। जून 2024 में किसानों के तीखे विरोध के बाद किस देश में पशुधन, पशुओं के डकार पर जो बर्फ, देखें बर्फ टैक्स लगता था वहां को समाप्त किया है? तो न्यूजीलैंड ने समाप्त किया है। जून 2024 में एक सौ बारहवीं इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहां पर किया गया है? जिनेवा में। समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला पहला दक्षिण पूर्व एशियाई देश कौन सा है? तो थाईलैंड है। जून 2024 में जारी सिपरी, पहले आप तो यही जानते रहिए कि सिपरी जो है कौन सा रिपोर्ट जारी करता है, तो सिपरी ने ईयर बुक 2024 हथियार निरस्त्रीकरण और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे अधिक परमाणु हथियार किस देश के पास है? रूस। आप भारत का स्थान इसमें बताएंगे कि भारत का रैंक कितना है। इटली में जून 2024 को संपन्न जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन में यूक्रेन को कितने अरब डॉलर के ऋण देने पर सहमति बनी है? 50 अरब डॉलर। जून 2024 संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी ने किस अभिनेता को वैश्विक सद्भावना राजदूत नियुक्त किया है? तो ब्रिटिश अभिनेता थियो जेम्स को। नासा के पर्सिवरेंस रोवर ने हाल ही में मंगल के ग्रह पर काले पत्थरों के बीच एक रहस्यमय सफेद रंग के पत्थर को देखा है, जिसको नाम दिया है एटोका पॉइंट, एटोको पॉइंट। वैश्विक पर्यटन सतत विकास और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए जून 2024 में किस देश में पर्यटन मेले का आयोजन किया गया है? नेपाल में। जून 2024 में नासा के अंतरिक्ष अन्वेषण मिशन आर्टेमिस समझौते पर किस देश ने हस्ताक्षर किया है? तो पेरू और स्लोवाकिया।
आप इसका लोकेशन जानते रहिए, पेरू और स्लोवाकिया कहाँ पर है। जून 2024 में किस देश ने रूस के नेतृत्व वाले सुरक्षा ब्लॉक सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन CSTO collective security treaty organisation से अलग होने की घोषणा की है? तो आर्मेनिया ने किया है। वह देश जहां के उपराष्ट्रपति सौलोस चिलिमा को जून 2024 में विमान दुर्घटना में मृत्यु हो गई है, तो मलावी के हैं ये। जून 2024 में क्लाउडिया सिनबाम, क्लाउडिया सिनबाम किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? मैक्सिको की। जून 2024 में सांगरी ला संवाद 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? तो सिंगापुर में। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ ने बच्चों के खिलाफ अपराध करने वाले देशों की वैश्विक सूची में किस नए देश को जोड़ा है? तो इजराइल को। कौन जोड़ा है? संयुक्त राष्ट्र संघ ने बच्चों के खिलाफ अपराध वाले देशों की वैश्विक सूची में इजराइल को जोड़ दिया है। जून 2024 में किस देश की संसद ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस की सदस्यता के लिए रूपरेखा समझौते को मंजूरी दी है? तो नेपाल ने दी है। मई 2024 में दुनिया के पहले प्रमुख एआई कानून को मंजूरी प्रदान की है यूरोपीय संघ द्वारा। मई 2024 में ड्रग्स और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यूएनओडीसी द्वारा जारी विश्व वन्य जीव अपराध रिपोर्ट 2024 के अनुसार 2015 से लेकर 21 के दौरान सर्वाधिक प्रभावित पशु और पौधा है तो पशु सर्वाधिक प्रभावित है गैंडा और पौधा जो है देवदार। हाल ही में एलन मस्क ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स, जिसे आप ट्विटर बोलते थे, का domain name Twitter dot com से बदल कर कर दिया है यक्स डॉट कॉम। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस लॉन्च किया है जो फाइव जी की तुलना में 20 गुना तेजी से कार्य करने में सक्षम है? तो जापान ने। जापान टेक्नोलॉजी में बहुत आगे है। मई 2024 में कौन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवेवां सदस्य देश बना है? स्पेन। मई 2024 में बीबीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार वह कौन सा देश है जो आधुनिक इतिहास में अपने सभी ग्लेशियर को खोने वाला दुनिया का पहला देश बन सकता है? वेनेजुएला। वह देश जिसने अपने विदेश मंत्रालय से आधिकारिक बयान देने के लिए विश्व के पहले एआई संचालित डिजिटल प्रवक्ता विक्टोरिया सी का अनावरण मई 2024 में किया है तो यूक्रेन ने। यूक्रेन ने और भी एक काम किया है, वो आप आगे पढ़ेंगे। मई 2024 में वर्ल्ड एक्वेटिक्स ने कहाँ पर समुद्र तल से 2400 मीटर के रिकॉर्ड ऊंचाई पर अपना प्रतिस्पर्धा जो है स्विमिंग पूल खोलने की घोषणा की है तो भूटान में। मई 2024 में किन तीन यूरोपीय देशों ने फिलिस्तीन को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मान्यता देने की घोषणा की? यह मान्यता आधिकारिक रूप से 28 मई 2024 से प्रभावी हो जाएगा नॉर्वे, स्पेन और आयरलैंड ने। 13 से 15 मई 2024 के बीच विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? तो रॉटरडम, नीदरलैंड में विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन का आयोजन हुआ है। और रॉटरडम किस लिए फेमस है ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ये वर्ल्ड Geography का भी पॉइंट है।
दक्षिणी चीन सागर में चीन, चीनी विस्तार पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस की सदस्यता वाला वह बहुआयामी संगठन जो मई 2024 में अस्तित्व में आया, स्क्वाड। हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीनी आक्रामकता पर अंकुश हेतु भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया की सदस्यता वाला ऐसा ही एक संगठन क्वाड पहले से ही अस्तित्व में है। मई 2024 में यूएई के राष्ट्रपति ने किस देश के राजदूत को प्रथम श्रेणी स्वतंत्रता पदक प्रदान किया है? तो पराग्वे। मई 2024 में जापान के टोक्यो विश्वविद्यालय ने कहां पर दुनिया की सबसे ऊंची 5640 मीटर वेधशाला का उद्घाटन किया है? तो अटाकामा वेधशाला चिली में। अटाकामा मरुस्थल भी है, नाम सुने भी होंगे। तो टोक्यो विश्वविद्यालय ने सबसे ऊंचाई पर जो है 5640 मीटर ऊंचा है वेधशाला का उद्घाटन किया है। दसवां विश्व जल मंच जिसका आयोजन 21 मई 2024 को बाली इंडोनेशिया में किया गया था, उसकी थीम है साझा समृद्धि के लिए जल। मई 2024 में परमाणु सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आई सी ओ एन एस 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो वियना में। वियना किसकी राजधानी है? हाल ही में अंतर, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने चंद्रमा पर किस नाम से अपना पहला रेलवे सिस्टम को बनाने की घोषणा की है? तो float, F L O A T. वर्ष 2027 में प्रस्तावित ग्यारहवें विश्व जल मंच की मेजबानी हाल ही में किस देश को सौंपी गई? सऊदी अरब। नेपाल की वह महिला पर्वतारोही जिन्होंने मई 2024 में 13 दिन के अंदर माउंट एवरेस्ट पर तीन बार सफल चढ़ाई करने वाली दुनिया की पहली महिला पर्वतारोही बनी है, पूर्णिमा श्रेष्ठ। इनका नाम पहले से सुने भी होंगे। मई 2024 में किस देश ने पर्यावरण की रक्षा में उल्लेखनीय योगदान देने वाले व्यक्तियों के लिए 10 वर्षीय ब्लू रेजिडेंसी वीजा की घोषणा की है? तो यूएई ने। हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा हम्बोल्ट ग्लेशियर कहाँ पर स्थित है? तो वेनेजुएला में। मई 2024 में टाइम्स हायर द्वारा जारी यंग यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में किसे शीर्ष स्थान मिला है? तो नानयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी सिंगापुर को। हाल ही में नेपाल ने अपने किस शहर को आधिकारिक तौर पर पर्यटन राजधानी घोषित किया है? तो पोखरा को घोषित किया है। मई 2024 में जारी वेल्थिएस्ट सिटीज रिपोर्ट 2024 में विश्व के सर्वाधिक अमीर शहर किसे घोषित किया गया है? तो न्यूयॉर्क अमेरिका का है। लगातार बढ़ रही मुद्रास्फीति से परेशान जिम्बाब्वे ने अपनी अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के उद्देश्य से अप्रैल 2024 में किस नाम से स्वर्ण समर्पित मुद्रा जारी की है? तो जिंग, जिग, जिग नाम है इसका, जेडाई जिम्बाब्वे गोल्ड। मई 2024 में नाटो के छह सदस्य देशों Latvia, Lithuania, Estonia, Poland, Finland और एक देश है जो नॉर्वे ने संयुक्त रूप से किस देश के विरुद्ध ड्रोन दीवार बनाने की घोषणा की है? तो रूस। वर्ष 2024 से 26 सत्र के लिए कोलंबो प्रोसेस की अध्यक्षता पहली बार में किस देश ने ग्रहण किया है? तो भारत ने।
कोलंबो प्रोसेस एशियाई देशों के लिए विदेशी रोजगार और कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर मैनेजमेंट के लिए एक क्षेत्रीय परामर्श प्रक्रिया है, जिसका उद्देश्य यह है कि सदस्य देशों के बीच प्रवासी मजदूरों के हित को लेकर बातचीत करना है, जो माइग्रेट कर जाते हैं उनके लिए। हाल ही में किस अफ्रीकी देश ने देश भर में एम पॉक्स, मंकी पॉक्स जिसे बोलते हैं, के प्रकोप को स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है? तो कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। पाकिस्तानी सेना की मेडिकल कोर में जून 2024 में ब्रिगेडियर के पद पर पहुंचने वाली पाकिस्तान में अल्पसंख्यक समुदाय की पहली महिला है डॉक्टर हेलेन मैरी रॉबर्ट्स। 5 जून 2024 को मनाए गए विश्व पर्यावरण दिवस के वैश्विक समारोह की मेजबानी किस देश ने किया है? तो सऊदी अरब ने किया है। हाल ही में किस देश ने ब्रिटिश अंटार्कटिका क्षेत्र में बड़े पैमाने पर तेल और गैस भंडार की खोज करने का दावा किया है? तो रूस ने। वह देश जहां के चेतुमल खाड़ी, पहले आप याद भी रखिएगा चेतुमल खाड़ी कहाँ पर है। हाल ही में दुनिया की सबसे गहरा तामजा ब्लू होल मिला है जिसकी गहराई 1380 फीट है। तो ये जो चेतुमल खाड़ी है ये मैक्सिको में है। 2025 में होने वाले इक्यासीवें अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन संघ IATA की वार्षिक आम बैठक की मेजबानी हाल ही में सौंपी गई भारत को। जून 2024 में किसने दुनिया के पहले ईवी बैटरी पासपोर्ट को लॉन्च करने की घोषणा की है? तो वोल्वो को कार्स, जो वोल्वो कंपनी है वोल्वो कार्स, उसने ईवी बैटरी पासपोर्ट को लॉन्च किया है। 5 जून 2024 को किस रूसी अंतरिक्ष यात्री ने अंतरिक्ष में सबसे अधिक 1000 दिन समय तक रहने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ओलेग कोनोनेको ने। वह देश जहां स्थित माउंट इबू ज्वालामुखी में 13 मई 2024 को विस्फोट किया इंडोनेशिया ने। 9 मई, 9 मार्च 2024 को मुंबई में आयोजित मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 की विजेता रही है चेक रिपब्लिक की जो है क्रिस्टीना पिस्कोवा। उत्तरी यूरोप में स्थित किस नॉर्डिक देश, नॉर्डिक देश आपको पता होना चाहिए कौन कौन से देश शामिल है नॉर्डिक देश में। 7 मार्च 2024 को नाटो में 32वें सदस्य देश के रूप में शामिल किया है स्वीडन। 5 मार्च 2024 को किस देश में गर्भपात को संवैधानिक अधिकार की मान्यता मिला है तथा संविधान में यह अधिकार जोड़ने वाला वह दुनिया का पहला देश बन गया फ्रांस। मार्च 2024 में प्रस्तुत आंकड़ों के अनुसार दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर किस देश में दर्ज की गई है? तो दक्षिण कोरिया में। विश्व की किस महिला यात्री विमानन कंपनी ने पहली एआई एयर होस्टेस को समा 2.0 नाम से मार्च 2024 में प्रस्तुत किया है? तो कतर एयरवेज ने। मार्च 2024 में माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई द्वारा किस नाम से एआई सुपर कंप्यूटर विकसित करने की घोषणा की है? तो स्टारगेट सुपर कंप्यूटर नाम है उसका। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा जून 2024 में किन देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के नए अस्थायी सदस्य के रूप में चुना है? पाकिस्तान, सोमालिया, डेनमार्क, पनामा और ग्रीस। मई 2024 में विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने कहां पर वॉक the talk योग सत्र कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। 20 मई 2024 को कजाकिस्तान ने कहां पर आयोजित परमाणु सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? वियना, ऑस्ट्रिया में।
25 मई 2024 को किस देश ने पृथ्वी के ध्रुवों पर अध्ययन करने के लिए लघु जलवायु उपग्रह P R E F I R E prefire का सफल प्रक्षेपण किया है? तो अमेरिका ने किया है। मई 2024 में किस देश ने मलेरिया फैलाने वाले मच्छरों से लड़ने के लिए अनुवांशिक रूप से संशोधित मच्छरों को छोड़ा है? जिबूती ने। दक्षिण कोरिया ने 2045 तक मंगल ग्रह पर पहुँचने की योजना के साथ अंतरिक्ष अन्वेषण पर 100 ट्रिलियन वॉन 72.6 बिलियन डॉलर के निवेश की घोषणा के साथ किस नाम से अपनी अंतरिक्ष एजेंसी की घोषणा हाल ही में की है? तो कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन ने। दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री suspense bridge bridge of national unity 4 जून 2024 को कहाँ पर खोला गया है? तो हंगरी में खोला गया है। अमेरिका की पहली निजी कंपनी इंटुएटिव मशीन्स द्वारा निर्मित वह लैंडर जो 22 फरवरी 2024 को चाँद के दक्षिण पूर्वी दक्षिणी ध्रुव पर उतरने में सफल रहा, लैंड, लैंडर ओडिसियस नाम है, अमेरिका की है पहली निजी कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया। 12 से 17 फरवरी 2024 के बीच प्रवासी प्रजाति संरक्षण सम्मेलन C M S COP fourteen का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो समरकंद में किया गया, उज्बेकिस्तान में। फरवरी 2024 में कहाँ पर साठवें म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन किया गया है? जर्मनी में। 16 से 19 फरवरी 2024 तक विश्व सामाजिक मंच के सोलहवें सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो काठमांडू, नेपाल में। फरवरी 2024 में किसे हेग स्थित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष चुना गया? तो जस्टिस नवाफ सलाम, लेबनान के हैं ये। हाल ही में कौन सा देश अपने नियमित राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम में malaria vaccine R T S S oblique A S O I Mosquirix को शामिल करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? कैमरून। जनवरी 2024 में विश्व का सबसे बड़ा 18 मिलियन टन लिथियम भंडार कहाँ पर खोजा गया है? तो कैलिफोर्निया, अमेरिका में। फरवरी 2024 में जारी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2023 में किसे दुनिया का सर्वाधिक ट्रैफिक जाम वाला शहर जो है घोषित किया गया है? तो लंदन को। फरवरी 2024 में यूरोप में पहली बार कहाँ से यूपीआई का औपचारिक रूप से प्रयोग शुरू किया गया है? तो एफिल टावर, फ्रांस में। श्रीलंका में श्रीलंका के क्षेत्र में स्वतंत्रता दिवस समारोह 4 फरवरी में हिस्सा लेने के लिए कौन सी भारतीय पनडुब्बी ने कोलंबो बंदरगाह की यात्रा की? तो I N S Karanj ने। स्विट्जरलैंड के दावोस में 15 से 19 जनवरी 2024 को आयोजित विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक का केंद्रीय जो विषय था विश्वास का पुनर्निर्माण, रिबिल्डिंग ट्रस्ट। बीस फरवरी 2024 को चंद्रमा के शियोमी क्रेटर पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग कर, करने वाला दुनिया का पांचवां जो देश बन गया है वो जापान, मून मिशन स्नाइपर।
10 जनवरी 2024 को गुजरात में आयोजित दसवें वाइब्रेंट गुजरात समिट की जो थीम है gate gateway to the future. किन देशों ने 1 जनवरी 2024 को आधिकारिक तौर पर ब्रिक्स की सदस्यता ग्रहण की है? तो मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात में। जनवरी 2024 में युगांडा के कंपाला में आयोजित उन्नीसवें गुटनिरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन 2024 की जो थीम है साझा वैश्विक समृद्धि के लिए सहयोग को गहरा करना, deepening cooperation for shared global affluence. हाल ही में डिजिटल शेंगेन वीजा जारी करने वाला पहला यूरोपीय देश बना है फ्रांस। किस चीनी स्टार्टअप ने जनवरी 2024 में दुनिया की पहली परमाणु बैटरी का अनावरण किया है? तो बीटा वोल्ट, देखिए बीटा वोल्ट है ये। जनवरी 2024 में किस मुस्लिम देश द्वारा महदा, कैहान टू और हत्प वन नामक तीन उपग्रहों का सफल प्रक्षेपण किया है? तो ईरान ने किया है। कौन कौन सा है ये? महदा, कैहान टू, हत्प वन। जनवरी 2024 में पश्चिमी अफ्रीकी राज्यों के आर्थिक समुदाय ई सी ओ डब्ल्यू इकोवास से सैन्य शासन वाले तीन किन तीन देशों ने अपने को अलग कर लिया? तो बुर्किना फासो, माली और नाइजर। तो ये इंटरनेशनल भी डिस्कशन हो गया। अब हम लोग आर्थिकी भी कर लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.